Hello dear students, Maa Ram Murti Classes में आप सभी का स्वागत है। डियर Students, आज हम लोग क्लास 11th का first chapter from NCERT, first chapter की Miscellaneous Exercise के क्वेश्चन नंबर 13 व इससे आगे करेंगे। पहले 12 क्वेश्चन की मैं फर्स्ट पार्ट वीडियो बना चुका हूं, तो इसमें हम 13 व इससे आगे वाले क्वेश्चंस करेंगे। तो थर्टींथ क्वेश्चन है, in a survey of 600 students in a school, 150 students were found to be taking tea and 225 taking coffee. 100 were taking both tea and coffee. Find how many students were taking neither tea nor coffee. उसने कहा है 600 Students हैं टोटल, 600 Students का सर्वे किया गया जिसमें 150 Students चाय लेते हैं, 225 कॉफी लेते हैं और 100 चाय और कॉफी दोनों लेते हैं। ये बताना है उन्हें how many students were taking neither tea nor coffee, कितने Students चाय और कॉफी दोनों में से कुछ भी नहीं लेते। तो Students हमें थर्टींथ क्वेश्चन में लेट हमने ए एज्यूम कर लिया, let A denote the students, let A denote the students who take coffee, tea. चाय लेने वालों को हमने क्या एज्यूम कर लिया, ए, और बी का मतलब हमने क्या एज्यूम कर लिया, B means who take coffee, number of students who take coffee. तो number of students who take tea कितने हैं Students हमारे पास, 150। Number of students who take coffee B वो है 225, और number of students who take both A and B यानी चाय भी और कॉफी भी, वो हैं Students हमारे पास 100। तो हमें निकालना है वो Students जो ना तो चाय लेते हो और ना कॉफी लेते हो, यानी हमें निकालना है वो Students, यानी नंबर ऑफ Students निकालने हैं जो ना तो चाय लेते हो एंड ना ही कॉफी लेते हो, ना ही बी लेते हो, ये निकालना है Students हमने। यानी ऐसे कितने Students हैं जो ना चाय लेते हैं ना कॉफी लेते हैं। तो देखिए अब 600 क्या दे रखा है Students हमें, 600 हमारे पास टोटल सर्वे क्या है, सर्वे में 600 Students का सर्वे किया, यानी टोटल Students हमारे पास 600 है, यानी यूनिवर्सल सेट कह सकते हैं हम, यानी यूनिवर्सल सेट का नंबर दे रखा है, यानी 600 है, यानी 600 Students में ही ऐसे Students हैं जो ना चाय लेते हैं ना कॉफी लेते हैं। तो हम सबसे पहले निकालते हैं वो Students निकालते हैं या जो या तो चाय लेते हैं या कॉफी लेते हैं, कम से कम एक ड्रिंक लेते हैं, यानी कम से कम एक ड्रिंक लेने वाले को हम क्या कहेंगे, ए यूनियन बी, यानी ये वो Students आएंगे या तो चाय लेते हैं या कॉफी लेते हैं, या इसमें कुछ ऐसे Students भी होते हैं जो दोनों लेते हैं। तो इसका फार्मूला क्या है Students, नंबर ऑफ Students यानी ना N A plus N B minus N A intersection B.
तो ये क्या आएगा स्टूडेंट, एन ए एक सौ पचास, एन बी दो सौ पच्चीस minus N A intersection B hundred. तो ये आ जाएगा Students हमारे पास, यानी एक सौ पचास माइनस सौ पचास यानी टू सेवेंटी फाइव, यानी टू सेवेंटी फाइव हमारे पास वो Students हैं, या तो ये चाय पीते हैं या कॉफ़ी पीते हैं, या इसमें कुछ ऐसे Students भी हैं जो दोनों पीते हैं, यानी दोनों ड्रिंक्स में से कम से कम एक ड्रिंक को लेने वाले Students ये है। यानी number of Students who take, who take at least one of the, one of the two drink, यानी जो ये चाय या कॉफ़ी में से कम से कम एक पीने वाले, एक को पसंद करने वाले हैं टू सेवेंटी फाइव। अब टोटल हमारे पास छः सौ हैं, यानी हमें निकालना है वो Students जो ना तो चाय लेते हैं ना कॉफ़ी। तो number of Students, number of Students those were not taking tea and nor coffee, जो ना तो चाय लेते हैं नो कॉफ़ी लेते हैं, वो कितने Students हो गए Students? तो टोटल एन यूनिवर्सल में से क्या निकालेंगे, एन ए यूनियन बी हम माइनस कर दें, यानी छः सौ में से हमने क्या माइनस कर दिया, टू सेवेंटी फाइव माइनस कर दिया, तो ये बन जाएगा हमारे पास थ्री ट्वेंटी फाइव। तो यानी थ्री ट्वेंटी फाइव Students कौन से हैं जो ना तो चाय लेते हैं ना कॉफ़ी लेते हैं। अब Students इसका फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखते हैं। In a group of Students hundred Students know Hindi, fifty know English and twenty five know both. Each of the Students know either Hindi और English, how many Students are there in the groups. वो कहता है कि एक ग्रुप ऑफ Students में सौ बच्चे, सौ Students हिंदी जानते हैं, फिफ्टी नो इंग्लिश, प-, पचास इंग्लिश जानते हैं और ट्वेंटी फाइव नो बोथ, यानी पच्चीस दोनों जानते हैं। Each of the Students know either Hindi और इंग्लिश, यानी प्रत्येक Students या तो हिंदी जानता है या इंग्लिश जानता है। How many Students are there in the group, तो कितने Students थे ग्रुप में। देखिए Students अगेन हम क्या करेंगे फोर्टीन्थ क्वेश्चन में, let A denote the Students who know Hindi, who know Hindi. A का मतलब क्या है, जो हिंदी जानते हैं, और बी का मतलब क्या है, जो इंग्लिश जानते हैं, इंग्लिश। तो नंबर ऑफ Students कितने हैं जो हिंदी जानते हैं, वो है हमारे पास हंड्रेड।
और नंबर ऑफ Students जो हिंदी इंग्लिश जानते हैं वो हैं 50, और जो दोनों जानते हैं ए एंड बी वो है 25। फिर उसने कहा है जो ग्रुप ऑफ Students है वो सभी के सभी Students दोनों भाषाओं में से कम से कम एक भाषा को जरूर जानते हैं, यानी उसने कहा है if each students knows either Hindi और इंग्लिश, अगर प्रत्येक Students या तो हिंदी जानता है इंग्लिश जानता है, तो ये बताओ कितने Students है, यानी प्रत्येक स्टूडेंट अगर हिंदी जानता है इंग्लिश जानता है तो हमें निकालना है, यानी या तो हिंदी जानता है या और का मतलब इंग्लिश जानता है, यानी ए यूनियन बी निकालना है हमें, क्वेश्चन मार्क। भाई टोटल Students हमारे पास ए यूनियन बी होंगे, क्योंकि उसने कहा प्रत्येक स्टूडेंट जितने भी Students हैं या तो वो हिंदी जानते हैं या वो इंग्लिश जानते हैं, यानी हिंदी वाले ए या और का मतलब यूनियन इंग्लिश वाले यानी बी, तो यानी ये हमें निकालना है। तो एन ए यूनियन बी का फार्मूला क्या है Students हमारे पास, N A plus N B minus N A intersection B. तो एन ए हमारे पास 100, एन बी 50, एन ए इंटरसेक्शन बी 25, तो 100 और 50, 150 माइनस 25, 125, यानी टोटल नंबर ऑफ Students कितने हो गए, टोटल नंबर ऑफ Students कितने आ गए Students हमारे पास, वो आ गए हमारे पास 125, यानी टोटल Students कितने थे 125। अब Students इसका फिफ्टींथ क्वेश्चन करते हैं। In a survey of 60 people, 60 लोगों के सर्वे में it was found that twenty twenty five people read newspaper H, 25 लोग एच न्यूज़पेपर को रीड करते हैं और 26 रीड न्यूज़पेपर टी, 26 न्यूज़पेपर टी को रीड करते हैं, 26 रीड न्यूज़पेपर आई और 26 लोग I read पे न्यूज़पेपर को रीड करते हैं, 9 read both H and I, 9 H और आई को रीड करते हैं, 11 read H and T, 11 H और टी को रीड करते हैं, 8 रीड टी एंड आई, 8 टी और आई को रीड करते हैं, 3 रीड ऑल 3 न्यूज़पेपर और 3 सभी 3 न्यूज़पेपर को रीड करते हैं। तो हमें निकालना है find the number of people who read at least one of the newspaper. तो हमें निकालना है नंबर ऑफ पीपल जो कम से कम एक न्यूज़पेपर को रीड करते हैं, यानी तीनों में से कम से कम एक को रीड करते हैं। दूसरा निकालना है the number of people who read exactly one newspaper, वो उन लोगों की संख्या निकालनी है जो सिर्फ एक न्यूज़पेपर को रीड करते हैं। अब देखिए Students, हमें फिफ्टींथ क्वेश्चन में गिवन क्या है, गिवन क्या है Students, न्यूज़पेपर हमारे पास थ्री न्यूज़पेपर हैं, थ्री न्यूज़पेपर गिवन है, three, we are given three newspaper, we are given three newspaper. कौन कौन से नेम, नेम्ड क्या है उनके, एक एच है और एक आई है और एक एच है और एक टी है और एक आई है, टी और एक आई। तो हमें गिवन है number of people who read H newspaper, जो एच न्यूज़पेपर को रीड करते हैं वो हैं पच्चीस। Number of people who read T newspaper वो हैं छब्बीस। जो आई न्यूज़पेपर को रीड करते हैं वो भी छब्बीस हैं। Number of people who read H and I वो कितने हैं Students हमारे पास, नौ। Number of people who read H and T वो कितने हैं Students, eleven. Number of people who read T and I, T और आई को रीड करते हैं वो है हमारे पास एट। और three read all the three newspaper, और तीन जो लोग हैं, तीन लोग सभी न्यूज़पेपर को रीड करते हैं, यानी एच को भी करते हैं एंड टी को भी करते हैं एंड I को भी करते हैं, वो कितने हैं, थ्री पीपल। तो नंबर वन हमें निकालना क्या है, number of people, number of people who read at least one newspaper, कम से कम एक न्यूज़पेपर को रीड करने वाले लोगों की संख्या निकालनी है। यानी हमें निकालना है number of people who read, या तो ए और बी, या तो ए को रीड करते हैं बी को या सी को, यानी it means हमें निकालना है एन ए और का मतलब यूनियन बी यूनियन सी, ये क्वेश्चन मार्क है। अब देखिए Students, इसको मैं पहले वेन डायग्राम से आपको समझा देता हूँ। वेन डायग्राम बना लेते हैं हम लोग, बड़े ही अच्छे से समझ आ जाएगा और ध्यान से समझना आपने वेन डायग्राम। ये यूनिवर्सल सेट है, यूनिवर्सल सेट है, तो इसमें हाँ टोटल हमारे पास सिक्सटी लोग थे, उसने ये देखिए सिक्सटी पीपल थे, तो एन यूनिवर्सल सेट में कितने हैं टोटल हमारे पास सिक्सटी पीपल, तो यानी ये सिक्सटी है हमारे पास। यूनिवर्सल सेट को रेक्टेंगल से डिनोट किया जाता है और ये छोटे सेट हैं, यानी एच न्यूज़पेपर है हमारे पास, लेट ये है एच न्यूज़पेपर वाला हमारे पास क्या सेट, उन लोगों का सेट जो एच न्यूज़पेपर को रीड करते हैं। ये है हमारे पास टी न्यूज़पेपर वालों का, और ये है Students हमारे पास आई न्यूज़पेपर वालों का सेट। तो ये है एच, ये है टी और ये है आई। तो नंबर ऑफ पीपल कितने हैं जो एच न्यूज़ पेपर, एच ये सारा है, इसको कितने रीड करते हैं? 25। टी ये सारा है ये वाला, तो इसको करते हैं 26। और आई ये वाला है सारा, इसको करते हैं हमारे पास, ये करते हैं स्टूडेंट 26। और हमें निकालना क्या, number of people who read at least one newspaper. One newspaper means H, ये एच है हमारे पास न्यूज़पेपर, एक है टी और एक है आई। एच टी और आई लिखेंगे Students यहाँ पे, यानी या तो एच को या टी को या आई को, यहाँ पे भी एच या टी और या आई, यानी एच टी आई है ना हमारे पास न्यूज़पेपर, तो एच टी और आई लिखेंगे Students हम लोग। तो अब देखिए उसने कहा है आगे तीनों न्यूज़पेपर को रीड करने वाले कितने लोग हैं, तीन। तो तीनों वाला पोर्शन ये रहा Students, ये जो तीनों के अंदर कॉमन है, तो तीनों वाले कितने हैं, तीन। अब फिर उसने कहा है एच एंड आई वाले, एच एंड आई वाले, देखिए एच एंड आई वाले नाइन है, तो एच और आई वाला पोर्शन कौन सा है जो एच और आई दोनों में कॉमन है, ये वाला पोर्शन, ये वाला
एच और आई वाला है, ये वाला, यानी ये है एन एच एंड आई, ये टोटल है नाइन। नाइन में तीन यहाँ आ गए तो छः यहाँ बच गए। और ये वाला जो पोर्शन है, तो ये वाला पोर्शन है जो ये है एच एंड टी वाला। एच एंड टी वाले कितने हैं Students, इलेवन है। इलेवन में तीन यहाँ है तो आठ बच गए, ये इलेवन, ये वाला पोर्शन इलेवन वाला है तो तीन यहाँ आ गए तो आठ बच गए, यानी ये है एन एच एंड टी वाला, टोटल इलेवन है। और ये टी एंड आई वाला, ये वाला पोर्शन है टी एंड आई वाला, इन number of T and I वाले कितने बच गए Students हमारे पास, ये है हमारे पास टी एंड आई वाले एट हैं, तो एट हैं तो एट में तीन यहाँ गए तो पाँच यहाँ बच गए। अब देखिए ये जो टोटल पोर्शन था इसमें कितने थे लोग, पच्चीस थे, पच्चीस में आठ, इसमें दो, दो न्यूज़पेपर को रीड करने वाले, आठ तीन है तीनों न्यूज़पेपर को रीड करने वाले, और छः हैं एच और आई को रीड करने वाले। जो सिर्फ एक न्यूज़पेपर को रीड करते हैं वो कितने बच गए, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह और छः सत्रह, पच्चीस माइनस सत्रह तो आठ बच गए जो सिर्फ एक ही न्यूज़पेपर को रीड करते हैं। इसी तरह से ये वाला जो पोर्शन है इसमें जो सिर्फ टी वाला है, देखिए टोटल टी वाले तो हैं छब्बीस, छब्बीस में आठ तो करते हैं टी और एच वाला, तीन करते हैं तीनों को, और पांच करते हैं टी और आई वाला न्यूज़पेपर को पढ़ते हैं। यानी जो ये वाला पोर्शन है इसमें सिर्फ एक न्यूज़पेपर पढ़ने वाले हैं, ये कितने हैं Students, आठ और तीन ग्यारह और पाँच सोलह, और छब्बीस माइनस सोलह ये बच गए दस। और यहाँ पे जो आई है, आई रीड पे, आई जो न्यूज़पेपर इसको रीड करने वाले हैं छः और तीन नौ और पाँच चौदह, टोटल छब्बीस हैं, तो यहाँ पे कितने बच गए बारह।
तो बारह बज गए। अब हमें निकालना है कम से कम एक को रीड, एक न्यूज़पेपर को रीड करने वाले। तो ये जितने भी लोग हैं ये कम से कम एक को तो कम से कम रीड करते हैं, यानी ये कितने हो गए टोटल, आठ और आठ सोलह और तीन उन्नीस और छः पच्चीस और दस पैंतीस और पाँच चालीस और बारह बावन हो गए। यानी बावन लोग ऐसे हैं जो कम से कम तीनों में से एक को तो जरूर रीड करते हैं। बावन में बल्कि आठ तो ऐसे हैं जो एच और आई को रीड करते हैं, तीन ऐसे हैं जो तीनों को रीड कर, छः ऐसे हैं जो एच और आई, आई को और एच और टी को आठ हैं, और टी और आई को पाँच है, और दस ऐसे हैं जो सिर्फ टी को आठ ऐसे हैं। यानी टोटली बावन लोग ऐसे हैं जो कम से कम तीनों में से एक को तो रीड करते हैं। तो यानी बावन आया। और वैसे हम देखें क्या आएगा हमारे फार्मूले से, तो N H union T union I निकालना है। तो इसका फार्मूला क्या बताया था Students मैंने, N H plus N T plus N I minus N H intersection T minus N T intersection I minus N H intersection I plus N H intersection.
तो Students प्लस आएगा हमारे पास N H intersection T intersection I, यही फार्मूला बताया था मैंने। तो एन एच कितना है हमारे पास पच्चीस, एन टी कितना है छब्बीस, एन आई कितना है छब्बीस, H intersection T, H intersection T है इलेवन, टी इंटरसेक्शन आई है आठ और एच इंटरसेक्शन आई है नाइन और plus H intersection T intersection I है वो है थ्री। तो ये कितना बच गया पच्चीस और पच्चीस और छब्बीस, छब्बीस और छब्बीस बावन, बावन और पच्चीस seventy seven, seventy seven minus eleven sixty six minus eight fifty six, fifty six minus nine forty seven plus fifty six minus nine forty seven आएगा Students प्लस थ्री, ये फिफ्टी आया Students. तो दोबारा काउंट करते हैं, छब्बीस और छब्बीस बावन और पच्चीस सत्तर माइनस ग्यारह छियासठ माइनस आठ अट्ठावन आएगा, छियासठ में से आठ गए अट्ठावन, अट्ठावन माइनस नौ forty nine plus three fifty two आएगा Students. तो फिफ्टी टू ही निकाला था, कम से कम एक और हमें जो कम से कम एक न्यूज़पेपर को रीड करने वाले हैं वो कितने आए बावन। अब सेकंड हमें क्या निकालना है Students, सेकंड में निकालना है the number of people, the number of people who like who read exactly one newspaper, one newspaper, जो सिर्फ एक न्यूज़पेपर को रीड करते हैं, सिर्फ एक को। तो इसका आंसर दे रहे हैं Students हम वेन डायग्राम से, from Venn diagram, from Venn diagram, It is clear, it is clear that number of people who read exactly one newspaper, एक न्यूज़पेपर को रीड करने वाले कितने हैं Students? देखिए आप कर सकते हो काउंट, जो सिर्फ एक को करते हैं। ये 8 लोग ऐसे हैं जो सिर्फ एच को करते हैं, एच जो न्यूज़पेपर है उसको रीड करते हैं, और 10 लोग ये वो हैं जो सिर्फ टी को रीड करते हैं, 10 लोग, और ये 12 लोग वो हैं जो सिर्फ आई को रीड करते हैं। यानी 8 और 10, 18 और 12, टोटल लोग 30 आ गए। यानी 30 पीपल वो हैं जो सिर्फ एक ही न्यूज़पेपर को रीड करते हैं। 30 में 8 ऐसे हैं। अब 30 इसके अलावा 8 लोग, अगर 52 में 8 लोग हमारे पास कौन से हैं जो एच और टी को 52 में, अब जो 52 आया था, टोटल 30 तो वो हैं जो सिर्फ एक को रीड करते हैं, और 52 में तो हमारे पास वो लोग भी हैं जो 2 को भी रीड करते हैं, जो 3 को भी रीड करते हैं, और जो एच और टी को, टी और आई को, एच और आई को, यानी 52 में तो वो सभी आए हैं हमारे पास। यानी कम से कम एक वाले आए हैं। कम से कम एक का मतलब होता है भी एक या एक से ज़्यादा वाले, और सिर्फ एग्जैक्टली एक का मतलब होता है जो सिर्फ एक को रीड करते हैं। ओके, तो ये था हमारे पास फिफ्टींथ क्वेश्चन। अब इसका सिक्सटींथ क्वेश्चन करते हैं Students. तो सिक्सटींथ क्वेश्चन की पहले स्टेटमेंट पढ़ते हैं। In a survey it was found that 21 people like product A, 21 लोग प्रोडक्ट ए को पसंद करते हैं, 26 Like प्रोडक्ट बी, 26 लोग बी को पसंद करते हैं, एंड 29 Like प्रोडक्ट सी, और 29 लोग प्रोडक्ट सी को Like करते हैं। 14 people like product A and B, 14 A और बी को Like करते हैं, 12 लोग प्रोडक्ट सी और ए को Like करते हैं, 14 लोग बी और सी को Like करते हैं, 8 Like all the 3 product, और 8 सभी 3 प्रोडक्ट को Like करते हैं। Find how many like product C only, सिर्फ सी को कितने लोग पसंद करते हैं हमें ये निकालना है। तो देखिए Students, we are given 16 में we are given three product, three product A B and C. तो number of people who like product A वो है 21, प्रोडक्ट बी को Like करने वाले कितने हैं 26, प्रोडक्ट सी को Like करने वाले कितने हैं 29 गिवन है। प्रोडक्ट ए एंड बी को, ए एंड बी को Like करने वाले हैं Students 14, प्रोडक्ट बी एंड सी को Like करने वाले हैं 12, और प्रोडक्ट सी एंड ए को Product B and C को Like करने वाले हैं Students चौदह, चौदह लोग हैं बी एंड सी को। प्रोडक्ट सी एंड ए को Like करने वाले हैं, सी एंड ए को वो है बारह। आप स्टेटमेंट पढ़ सकते हो, आप देखिए twelve people like product C and A, fourteen, uh, people like product B and C और eight like all the three product, यानी ए को एंड बी को एंड सी को, तीनों को Like करने वाले हैं एट। तो हमें निकालना है प्रोडक्ट सी को कितने लोग Like कर, सिर्फ प्रोडक्ट सी को, सिर्फ मीन्स ओनली, यानी सिर्फ एक ही प्रोडक्ट को। अगेन Students मैं क्या करता हूँ, वेन डायग्राम बनाता हूँ और वेन डायग्राम से बिल्कुल क्लियर हो जाएगी पिक्चर। ये देखिए, ये है हमारे पास प्रोडक्ट ए वाले, ये है प्रोडक्ट ए वालों का सेट, ये है हमारे पास प्रोडक्ट बी वालों का सेट, और जो प्रोडक्ट सी को Like करने वाले हैं यह है उन लोगों का सेट। ये ए, ये बी और ये सी। तो number of people who like product A वो है ट्वेंटी वन, प्रोडक्ट बी को Like करने वाले हैं छब्बीस, प्रोडक्ट सी को Like करने वाले हैं ट्वेंटी नाइन। और सबसे पहले अब क्या करेंगे, इसमें वेन डायग्राम बनाते टाइम ए बी सी लिख लिए। अब सबसे पहले जो तीनों को Like करते हैं वो कितने हैं, एट, ये देखिए एट हैं, तो तीनों वाला पोर्शन ये रहा Students, वो एट है, तो एट तीनों में यहाँ यानी इस पोर्शन में रख दिया एट, यानी N A intersection B intersection C, ये वाला पोर्शन था वो एट है, तो is equal to eight. फिर उसने कहा ए एंड बी, ये ए है ये बी है, ए एंड बी वाला ये पोर्शन है, तो कितने हैं Students ए एंड बी में टोटल, वो है फोर्टीन। फोर्टीन में एट तो यहाँ पे आ गए, एट प्लस सिक्स फोर्टीन हो गया टोटल ए और बी वाला पोर्शन ये वाला। और बी एंड सी, बी ये है सी है, तो बी एंड सी वाला पोर्शन ये है, तो number of people who like B and C ये कितने हैं हमारे पास, ये भी फोर्टीन है, फोर्टीन में एट यहाँ आ गया तो सिक्स यहाँ बच गया। और सी एंड ए वाले कितने हैं, बारह, ये सी एंड ए वाला पोर्शन है, number of people who likes product C and A, C and A वाले कितने हैं Students, ये बारह, बारह में आठ यहाँ पे आ गया तो चार यहाँ पे बच गया। अब इक्कीस थे टोटल, इसमें ए प्रोडक्ट को Like करने वाले इक्कीस थे, जिसमें आठ और से चौदह और चार अठारह, यहाँ पे तीन बच गए जो सिर्फ ए को पसंद करते हैं, क्योंकि इक्कीस में छह लोग तो ऐसे हैं जो ए और बी को पसंद करते हैं, आठ लोग ऐसे हैं जो तीनों को पसंद करते हैं, और चार लोग ऐसे हैं जो ए और सी को पसंद करते हैं। जो सिर्फ ए को पसंद करते हैं वो तीन हैं। सिर्फ बी को करने वाले कितने हैं, सिर्फ बी को पसंद करने वाले, बी, बी को आठ से चौदह और छः बीस, छब्बीस थे टोटल, तो छः बच गए। और सिर्फ सी को पसंद करने वाले आठ और छः चौदह और चार अठारह और उनतीस थे, तो ग्यारह लोग बच गए। तो हमें निकालना था number of people who like product C only, वो कितने बच गए, सिर्फ ग्यारह। यानी फर्स्ट हमें निकालना है number of people, number of people who like product C only, सी ओनली, जो सी को पसंद करते हैं, is clear from Venn diagram, clear from Venn diagram, Venn diagram से क्लियर है Students. ये कितने आगे, आर इलेवन, इलेवन लोग वो हैं जो सिर्फ प्रोडक्ट सी को Like करते हैं। आपने देखा इलेवन आगे। अगर वो ये पूछ लेता है एग्जैक्टली दो प्रोडक्ट को Like करने वाले कितने हैं, दो प्रोडक्ट को छः तो ये रहे, छः और चार दस और छः सोलह, तीनों को Like करने वाले आठ हैं, सिर्फ एक को Like करने वाले, सिर्फ एक प्रोडक्ट को तीन और छः नौ और ग्यारह, नौ और ग्यारह बीस हो गया, प्रोडक्ट बी को सिर्फ बी को छः हो गया। तो इसलिए वेन डायग्राम से ये सारी चीज़ें क्लियर है। तो Students ये थी हमारी Miscellaneous Exercise of Chapter 1। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ आई है। अगर आप लोगों को समझ आई तो आप इस वीडियो को Like करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा Share करें। और जिन बच्चों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.